Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों आप सभी का आपके अपने YouTube channel sumit rana BSc classes में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग 6 सेमेस्टर में, अ, इवोल्यूशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जिसमें पहली यूनिट हमारी खत्म हो चुकी थी। ये हमारी यूनिट थर्ड है। यूनिट सेकंड और थर्ड को मैं मिक्स करके पढ़ा दूंगा और आगे की जितनी भी क्लासेस आपकी आएंगी उसमें मैं यूनिट को डिस्कस नहीं करने वाला। मैं आपका जितना भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको मैं डिस्कस करूंगा यहाँ, ठीक है। तो इवोल्यूशन के इस प्रोसेस में हम लोग आज के जो टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, वो आज का टॉपिक बच्चों आपका है बहुत बहुत खास है, इसलिए थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। यह है Fossils के ऊपर। किसके ऊपर बेटा? Fossils के ऊपर है। Fossils को हम लोग हिंदी में कहते हैं जीवाश्म, ठीक है। अब जो Fossils हैं और इनके जो प्रकार हैं, जो Fossils हैं और इनके जो प्रकार हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन आपका बन सकता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डेफिनेटली आ सकते हैं यहाँ पर, या कहीं कहीं थ्योरी बेस्ड हो रहा है तो वहां पर थ्योरी भी आपको लिखने के लिए पूछी जा सकती है। और आज का जो लेक्चर बेटा हमारा ये है लेक्चर 7 है, और इस लेक्चर 7 के अंदर हम लोग Fossils के बारे में डिस्कस करेंगे इवोल्यूशन के, अ, प्रोसेस में ही, ठीक है। जैसे कि आपको पता है पहली, दूसरी, तीसरी यूनिट जो है ये इवोल्यूशन के ऊपर ही है, मतलब 3 से 4 यूनिट, 4 यूनिट तक क्या है इवोल्यूशन के ऊपर ही बेस्ड है, है ना। Third unit evidences of evolution है। जाहिर सी बात इवोल्यूशन की बात कर रहे हैं तो एविडेंसेस मतलब उसके प्रमाण क्या है, इवोल्यूशन कैसे हुआ ये तो हमने जान लिया, इवोल्यूशन क्या है ये भी हमने जान लिया, है ना, ऑर्गेनिज्म की उत्पत्ति कैसे हुई ये भी हमने जान लिया। अब बात ये आती है कि जो थ्योरीज दी गई हैं, है ना, इवोल्यूशन के बेस पर या इवोल्यूशन के आधार पर, क्या वो सही है या वो गलत है? तो इसको सिद्ध करने के लिए Fossils को पढ़ना बहुत जरूरी है। और Fossils ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, Fossils ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो ऑर्गेनिक इवोल्यूशन को आप देखेंगे बहुत बहुत ज्यादा प्रमाणित करते हैं कि भाई ऑर्गेनिक इवोल्यूशन इसी तरीके से हुआ होगा जिस तरीके से यहां पर बताया गया है, ठीक है। तो अभी तक अगर आप लोगों ने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है जो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं, ठीक है, तो आप फटाफट उनको देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट में आप जाइएगा, जूलॉजी का 6 सेमेस्टर का ये पूरा प्लेलिस्ट में बना रहा हूँ। जूलॉजी का पहला पेपर इसमें आपको पढ़ाया जाएगा। एग्जाम से पहले पहले मैंने वादा किया था कि आप लोगों को मैं पढ़ाऊंगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर क्लासेस आ रही हैं। अब मैं रिकॉर्डेड फॉर्म में आप लोगों को जल्द से जल्द बहुत सारी क्लासेस, जितनी भी क्लासेस की इंपॉर्टेंट फॉर्म है वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं साथियों आज का लेक्चर हमारा लेक्चर 7, और इस लेक्चर 7 में हम Fossils की बात करेंगे। बच्चों किसकी बात करेंगे? जीवाश्म की बात करेंगे, और बहुत बहुत विशेष है जीवाश्म के बारे में पढ़ना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा हुआ है जो Fossils है ना बच्चों, जो Fossils है, ठीक है, Fossils शब्द की उत्पत्ति, अगर आप फॉसिल शब्द की उत्पत्ति की बात करें तो ये एक लैटिन शब्द जिसको हम लोग फॉसिलम के नाम से जानते हैं। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है फॉसिल शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई, तो आप बोलेंगे सर फॉसिल शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो फॉसिलम से हुई है। किससे हुई है बेटा? फॉसिलम से हुई है। किससे हुई है? फॉसिलम से हुई है। तो इस बात को याद रखिएगा।
जिस कारण या जिसका अर्थ होता है किसी चीज को खोदकर निकालना। Fossils की जो उत्पत्ति हुई है वो लैटिन भाषा के, लैटिन भाषा के किससे बेटा हुई है? लैटिन भाषा के फॉसिलम से हुई है। किससे हुई है बच्चों? फॉसिलम से हुई है। और फॉसिलम का मेन रीजन या मेन अर्थ क्या होता है, इसका मुख्य अगर आप यहां पर मीनिंग निकालें तो क्या है, तो किसी भी चीज को खोदकर निकालना, यानी कि जब खुदाई की जाती है तो उस खुदाई के समय में बहुत सारे ऐसे प्रमाण भी बाहर आ जाते हैं जो ये सिद्ध करते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म या वो जो प्रमाण हमको मिला है ये कभी ना कभी इस पृथ्वी के ऊपर एग्जिस्ट करता होगा। ठीक है, ये क्या करता होगा बेटा, इस पृथ्वी पर एग्जिस्ट करता होगा। तो Fossils क्या होते हैं आप समझ गए होंगे ना। Fossils क्या है, किसी भी जीव के वह पदार्थ या किसी भी जीव के वह भाग, अब ये कहें तो ज्यादा अच्छा है, किसी भी जीव के वह भाग जो हमें Fossils के रूप में, जीवाश्म के रूप में मिलते हैं और वो ये सिद्ध करते हैं कि वो इस पृथ्वी पर कभी ना कभी एग्जिस्ट करता था या करता होगा या आज भी करते हैं, है ना। ह्यूमंस के भी बहुत सारे Fossils मिले हैं, ठीक है। आज की डेट में हमको पता है डायनासोर्स होते हैं, तो इनको डायनासोर्स को तो हमने देखा नहीं कभी कैसे होते हैं, तो डायनासोर्स को हमको क्या मिले थे बेटा, Fossils मिले थे। तो Fossils तो आप लोगों ने पढ़े होंगे इलेवन ट्वेल्थ में, बिल्कुल वही है, बस थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल फॉर्म हम लोगों को पढ़ना है, ठीक। देखिए लिखा हुआ है Fossils की स्टडी को पैलिएंटोलॉजी कहते हैं। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है एक नंबर में कि Fossils के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे सर Fossils के अध्ययन को पैलिएंटोलॉजी कहते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ है Fossils ऑर्गेनिक इवोल्यूशन के महत्वपूर्ण एविडेंसेस होते हैं। Fossils जो होते हैं, जो ऑर्गेनिक इवोल्यूशन हुआ है, ठीक है, ऑर्गेनिक मतलब रासायनिक उद्विकास जो हुआ है उसको सिद्ध करने के बहुत अच्छे प्रमाण को ये शो करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। आगे देखिए लिखा हुआ है Fossils के बनने की प्रक्रिया, इसको सही कर लीजिएगा, Fossils के बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं बेटा, फॉसिलाइजेशन कहते हैं। अब जो Fossils बना, अब जाहिर सी बात है कि जो Fossils हमें मिले हैं वो Fossils कैसे बने, है ना, वो बने होंगे ना Fossils, तो वो Fossils कैसे बने उसकी प्रक्रिया को अपन लोग क्या कहते हैं, फॉसिलाइजेशन कहते हैं। हाँ, तो क्या कहते हैं बेटा, फॉसिलाइजेशन कहते हैं, ठीक। आगे देखिए लिखा हुआ बच्चों, जीवाश्म प्राचीन काल में पाए जाने वाले जंतु और पौधों के अवशेष हैं। अब जीवाश्म की अगर हम बात करें, जीवाश्म को इंग्लिश में ही हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, Fossils कहते हैं। तो जब हम अगर Fossils की बात करें तो Fossils क्या होते हैं बेटा, प्राचीन काल में, प्राचीन काल मतलब एसेंट पीरियड में, है ना, पाए जाने वाले जंतु या पौधों के अवशेष होते हैं, रिमेनिंग पार्ट्स होते हैं, जो किसी रूप में चट्टानों कॉमा कोलतार के गड्ढों, चट्टानों कॉमा कोलतार के गड्ढों, यानी कि आप जानते हैं जो कोलतार होता है जैसे रोड बनाई जाती है उसके, उसको कहीं ना कहीं स्टोर किया जाता है, तो उसके गड्ढों या जमी हुई बर्फ के बीच में पाए जाते हैं।
ठीक है, इनके अवशेष कहाँ आपको मिलेंगे? मुख्य रूप से चट्टानों, ठीक है, चट्टानों में दबे हुए मिलेंगे, या कोलतार के गड्ढों में जमे हुए मिलेंगे, या जमी हुई बर्फ, जो बहुत समय से जमी हुई बर्फ है, वहां पर मिलेंगे। और ये कोयले की खदानों, कॉमा चूना पत्थर की चट्टानों या पत्थर के, कहां पर मिलने बेटा? चूना पत्थर की चट्टानों या पत्थर के चट्टानों के बीच में, है ना, बहुतायत रूप से पाए जाते हैं। तो ये दरअसल ये वहां क्या क्या करने गए थे? अपने आप को दफनाने गए थे? नहीं भाई, ये वहां क्या करने गए थे? जाहिर सी बात है, जिस एरिया में ऑर्गेनिज्म रहता होगा उस एरिया में कोई ना कोई क्लाइमेटिक चेंजेस हुआ होगा, जिसकी वजह से वो ऑर्गेनिज्म वहीं के वहीं मर गया, या जब उसका डेड हो गया तो वो डेड पार्ट क्या हुआ, उसके ऊपर सेडिमेंट्री रॉक का निर्माण हो गया, है ना, रॉक का फॉर्मेशन हो गया, या लेयर, रॉक की लेयर्स का निर्माण हो गया, जिससे क्या हुआ, वो रॉक के अंदर दब गया। और जब चट्टानें तोड़ी जाती हैं तो उसके अंदर हमको उसके प्रिंट मिलते हैं, Fossils के क्या मिलते हैं, प्रिंट मिलते हैं, जिससे सिद्ध होता है कि भाई इनका जो निर्माण हुआ होगा वो कुछ इस तरीके से हुआ होगा, और ये अधिकतर इसी में पाए जाते होंगे। आगे देखिए लिखा हुआ है बच्चों, जो Fossils होते हैं, दिक्कत कर रहा है सॉरी, देखिए लिखा हुआ है Fossils प्रिमिटिव टाइम से करोड़ों वर्ष पहले पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म के अवशेष होते हैं। Fossils जो है वो प्रिमिटिव टाइम मतलब आद्य समय से करोड़ों वर्ष पहले, जो प्रिमिटिव टाइम है उससे भी बहुत करोड़ों वर्ष पहले, ठीक है, पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म के अवशेष होते हैं, जो रॉक्स, कॉमा स्टोन व सैंड आदि में प्रिंट के रूप में पाए जाते हैं। जो कहां मिलने बेटा? चट्टानों में, स्टोन्स में, है ना, चट्टानों में, स्टोन्स में और सैंड में, है ना, रेत, रेत में ये प्रिंट के रूप में पाए जाते हैं, एक साक्ष्य के रूप में मिलते हैं। देखिए लिखा हुआ है, जिन वस्तुओं को या प्राचीन जीवों के अवशेषों को या चिन्हों आदि को पृथ्वी से खोदकर, मैंने क्या बताया, जिन वस्तुओं को या प्राचीन जीवों के अवशेषों को, अगर आप किसी वस्तु को निकालते हैं या कोई एक ऐसा प्राचीन जीव है जो एंसेंट जीव, पुरातन जीव है जो मिट्टी के अंदर दबा हुआ है, चट्टानों में दबा हुआ है या कहीं भी, है ना, बर्फ में दबा हुआ है, तो उसको या किसी प्रकार के चिन्हों को, है ना, कुछ हमको आ, क्या मिलते हैं बेटा, चिन्ह भी देखने को मिलते हैं, मार्क्स भी देखने को मिलते हैं, इन सभी को पृथ्वी से खोद कर निकाला जाता है। वे सभी क्या कहलाते हैं, वे सभी वस्तुएं या चिन्ह Fossils कहलाते हैं। ठीक है, तो Fossils क्या होते हैं? तो आप कहेंगे सर ऐसी वस्तुएं या ऐसे प्राचीन जीवों के अवशेष या ऐसे चिन्ह, मार्क, है ना, ऐसे मार्क्स जो पृथ्वी से खोद कर बाहर निकाले जाते हैं, उन सभी को हम क्या कहते हैं बेटा, फॉसिल कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। तो यहां तक क्लियर हुआ सभी को? Fossils क्या है, Fossils के ऊपर इतना लंबा लेक्चर मैंने दे डाला, यहां तक समझ में आया सभी को? हाँ जी, चलो आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करेंगे टाइप ऑफ Fossils. ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत विशेष है, तो उसको थोड़ा सा समझ के पढ़िएगा। जीवाश्मों के प्रकार की अगर हम बात करें, देखिए बच्चों लिखा हुआ है कि Fossils की प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म, ठीक है, Fossils किसी प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म के करोड़ों वर्ष पुराने उसकी होल बॉडी यानी उसकी संपूर्ण शरीर की बात करें या बॉडी के किसी भाग, ठीक है, मैंने क्या बताया, Fossils किसी प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म यानी आद्य प्रकार का कोई एक जीव है, उस जीव के पूरी बॉडी का या उसके बॉडी के किसी भाग का, है ना, के प्रिंट या इंप्रेशन की फॉर्म में निर्मित होते हैं, ठीक है, या पाए जाते हैं। ठीक है, Fossils किसी ऑर्गेनिज्म के, किसी भी ऑर्गेनिज्म, चाहे वो एनिमल हो, प्लांट हो, है ना, इंसेक्ट हो, कोई हो, किसी भी ऑर्गेनिज्म के करोड़ों वर्ष पुराने उसकी पूरी बॉडी या बॉडी के किसी भाग के प्रिंट या इंप्रेशन की फॉर्म को निर्मित करते हैं या निर्मित होते हैं। ठीक, आगे देखिए लिखा हुआ है Fossils को इनकी मॉर्फोलॉजी व प्रोडक्शन के आधार पर, है ना, Fossils की इनकी मॉर्फोलॉजी यानी कि इसकी मॉर्फोलॉजी कैसी है, बाहर की कैसी है, दिखता कैसा है और ये बना किससे है, है ना, चट्टान से बना है कि रेत के अंदर बना है कि ये बर्फ में बना है, है ना, इसके आधार पर क्लासिफाई किया जाता है, जो फॉलोइंग कैटेगरीज में क्लासिफाइड या डिवाइड किए गए हैं, जो निम्नलिखित कैटेगरीज में डिवाइड किए गए। वैसे तो पांच प्रकार ही बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी मैंने यहां पर दो प्रकार और लिखे हैं, उनको भी आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। ये पांच प्रकार के ही Fossils से ही ट्रैक, ट्रैक्स Fossils, ट्रैक्स Fossils या ट्रेल्स इसको बोलते हैं, और ममीज, ये भी Fossils के रूप में ही प्राप्त की गई हैं। ठीक है, तो Fossils की अगर आप बात करें तो ये मुख्य रूप से कैसे होते हैं बेटा, पांच प्रकार के ही होते हैं मुख्य रूप से। अगर आप बुक्स को देखेंगे तो ये मुख्य रूप से पांच प्रकार के होते हैं। अगर आप इन सात प्रकारों में से कोई ये पांच प्रकार ही अगर आप याद रख लें तो बहुत विशेष है। ठीक है, पहला जो यहां पर Fossils है बेटा वो क्या है, अनअल्टर्ड Fossils. क्या है बेटा, अनअल्टर्ड Fossils. ठीक है, क्या होता है अभी मैं बताऊंगा। दूसरा यहां पर जो Fossils का प्रकार होता है वो होता है पेट्रिफिकेशन। आप यूं भी कहें कि Fossils बनता कैसे है ना, मॉडिफिकेशन ऑफ Fossils या फॉर्मेशन ऑफ Fossils, तो उसमें सबसे पहले अनअल्टर्ड Fossils देखने को मिलेंगे, फिर पेट्रिफिकेशन एक मेथड होता है उसके कारण भी Fossils देखने को मिलता है। ठीक है, मोल्ड्स या कास्टेज यहां पर बनती हैं, इंप्रेशन से भी क्या होता है, Fossils बन जाते हैं, Fossils के इंप्रेशन भी पाए जाते हैं, है ना। कॉप्रोलाइट्स, कॉप्रोलाइट्स कहने का मतलब ही समझ गए, कॉप्रो, कॉप्रो मतलब क्या होता है, वेस्ट मटेरियल। तो किसी ऑर्गेनिज्म का वेस्ट मटेरियल Fossils के रूप में प्राप्त हो गया। या ट्रैक्स एंड ट्रायल्स, मतलब उसके पद चिन्हों को देख, मतलब कोई भी Fossils पद चिन्ह मतलब कहीं से निकला और नम मिट्टी के पास से निकला या मोल्ड्स के पास से, मतलब नम मिट्टी से निकला या कीचड़ के पास से निकला, तो क्या होगा, जो नॉर्मल स्थान होते हैं वहां पर आप जैसे मान लो कि नम मिट्टी के पास से आप निकलते हैं तो क्या होता है, वहां पर आपके पंजों के निशान बन जाते हैं ना, पैर के पंजे बन जाते हैं।
है ना, पैरों के निशान बनते चले जाते हैं। तो ये बताया जाता है कि ट्रैक्स में क्या होगा कि यहाँ पर कोई ऑर्गेनिज्म किसी नम स्थान से निकला होगा, जब वो निकला तो वहां पर उसके क्या बन गए, पंजों के निशान बन गए। और बाद में कभी वो जो मोल्ड्स थी वो किस रूप में चेंज हो गई बेटा, ठोस हो गई, है ना, ठोस रॉक के रूप में चेंज हो गई। जब वो ठोस रॉक के रूप में चेंज हो जाएगी तो जाहिर सी बात है उसके ऊपर ये ट्रैक्स क्या होते हैं, मिलते हैं हमको, है ना। ये ट्रैक्स क्या होते हैं बेटा, मिलते हैं, जिससे हम कह सकते हैं कि हाँ भाई कोई यहाँ से ऑर्गेनिज्म निकला होगा। और लास्ट हमारा है कौन सा, ममीज, है ना, ममी। तो ये ममीज भी जो है ये Fossils के रूप में ही देखने को मिलती हैं। चलो एक एक करके हम सभी को डिस्कस करते हैं। तो पहला हम बात करते हैं अनअल्टर्ड फॉसिल। इसकी हम बात करेंगे बेटा अनअल्टर्ड फॉसिल। अनअल्टर्ड Fossils क्या होते हैं, है ना, समझने का प्रयास करें। देखिए लिखा हुआ है, कभी कभी जीवधारी का पूरा शरीर, कोई भी एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, जीवधारी कहने का मतलब ऑर्गेनिज्म, हम किसी एक ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं जिसकी होल बॉडी, पूरा शरीर या शरीर का थोड़ा सा हिस्सा, ठीक है, मुख्य रूप से दुनिया के ठंडे बर्फ या सूखे हिस्से में प्रिजर्व हो जाते हैं। ये मुख्य रूप से कहां पर प्रिजर्व होते हैं बेटा? मुख्य रूप से दुनिया के ठंडे बर्फ, जहां पर बर्फ पाई जा रही है स्पेशली, है ना, ठंडे इलाके हैं वहां पर, या सूखे हिस्सों में जैसे रेगिस्तान वगैरह में आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसमें वहां पर क्या होते हैं, प्रिजर्व हो जाता है, डिहाइड्रेशन हो जाती है बॉडी, तो क्या हो जाता है बेटा, प्रिजर्व हो जाते हैं। तब उन्हें अनअल्टर्ड Fossils कहते हैं। तब इन्हें हम लोग क्या कहते हैं बेटा, अनअल्टर्ड Fossils कहते हैं। जैसे अगर अपन लोग बात करें यहां पर, तो पहला देखिए फॉसिल जो हमको मिला है वो है साइबेरिया में बर्फ में जमे हुए, साइबेरिया एक देश है, वहां पर बर्फ में जमे हुए प्राचीन हाथी जैसे प्राणी जिसको मैमथ कहते हैं। अब अगर आप एलिफेंट और मैमथ की बात करें तो आप सभी लोगों ने एक मूवी देखी होगी आइस एज, है ना, वन टू थ्री फोर पार्ट्स उसके आए हैं। तो उसमें जो दिखाया गया वो एक्चुअल में मैमथ है, हाथी नहीं है। उसमें जो मैमथ दिखाए गए हैं, अब हाथी और मैमथ में डिफरेंस कैसे करेंगे? तो सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि हाथी के स्किन के ऊपर आपको बाल देखने को नहीं मिलते, लेकिन मैमथ की पूरी बॉडी के ऊपर बाल थे। जैसा यहाँ पर आप देखिए, ये मैमथ का हमें क्या मिला बेटा, एक फॉसिल मिला है। ये क्या मिला है बेटा, Fossils मिला है प्रिजर्व फॉर्म में, कहीं पर ये ठंडे बर्फीले जगह पर ये मिला है, ठीक है। और इसके बॉडी के ऊपर देखो ये क्या पाया जा रहा है, हेयर्स। इसके बॉडी के ऊपर ये हेयर पाया जा रहा है। तो ऐसा माना जाता है ठंडी इलाकों में पाया जाता था ये मैमथ, तभी इसके बॉडी के ऊपर क्या हेयर्स पाए जा रहे हैं। तभी बॉडी, भाई बॉडी पे हेयर पाने का मतलब क्या है, बॉडी गर्म रहे। जाहिर सी बात है ठंडे इलाकों में कहीं ना कहीं पाया जाता होगा। तो इसका जब हमें Fossils मिला तो पता चला कि भैया ये हाथी के ही जैसा रिलेटेड है, है ना, और ये को इवोल्यूशन को शो कर रहा था, मतलब सॉरी पैरेलल इवोल्यूशन को शो कर रहा था। एक तरफ एलिफेंट्स बन रहे थे, एक तरफ मैमथ बन रहे थे। मैमथ का क्या हुआ, नेचुरल एलिफेंट्स का क्या हुआ, नेचर ने सिलेक्शन कर लिया और मैमथ को मार डाला। मतलब नेचर ऐसा ही करती है भाई, जिसको सेलेक्ट करती है वो आगे बढ़ता है, जिसको सेलेक्ट नहीं करती है वो डिजनरेट हो जाता है, और ये प्रोसेस नेचुरल सिलेक्शन कहलाता है, सभी लोग जानते हैं। तो साइबेरिया में बर्फ में जमे हुए प्राचीन हाथी जैसे प्राणी मैमथ के Fossils को पाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, ये साइबेरिया में किसी बर्फ में ये जमा हुआ हाथी देखने को मिला था, और बर्फ में ठंडे इलाके में था, तो जाहिर सी बात है इसका टेम्परेचर जीरो ही रहा होगा, इसकी वजह से बैक्टीरिया या कोई अन्य माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसको सड़ा नहीं पाए, और ये जैसा का तैसा ही हमको मिल गया। कुछ इसमें चेंजेस हो गए, लेकिन जैसा का तैसा ही हमको ये प्राप्त हुआ है, ठीक, देख पा रहे हो। इसी प्रकार अगर आप देखें तो एरिजोना और न्यू मैक्सिको में, अगर आप एरिजोना की बात करें और न्यू मैक्सिको की बात करें तो इसमें मनुष्य के पूरे शरीर, कपड़े और प्रिजर्व फूड के रूप में Fossils को पाया गया। मनुष्य के पूरे शरीर को प्रिजर्व फॉर्म में पाया गया कपड़े के साथ में। तो यहां पर आप देखिए, ये क्या है, मनुष्य का हमें कंकाल देखने को मिला, एक्चुअल में वो मिला नहीं जो मैं ढूंढ रहा था, ठीक है। तो आप ये समझ लो कि कंप्लीट होल बॉडी ममीज के रूप में जैसी होगी वैसा ही हमको इसका पूरा बॉडी यहाँ पर मिला, और उस पर कपड़े भी ये पहने हुआ था, ठीक है, और फूड पार्टिकल जहाँ पे मतलब खाना पीना भी वहीं पर आसपास मिला। तो ये ममीज के रूप में, या हम ये कहें कि ये मनुष्य के पूरे शरीर है ना, एरिजोना और न्यूजी न्यू मैक्सिको के आसपास से देखने को मिला, है ना। इसी प्रकार देखिए, एक चीड़ का पौधा होता है बेटा, क्या होता है, चीड़ का पौधा। तो चीड़ के पेड़ से निकले हुए अंबर या फॉसिल रेजिन, ठीक है, अंबर या फॉसिल रेजिन में प्रिजर्व हुए इंसेक्ट का Fossils पाया गया। जैसे आप यहां पर देखें तो चीड़ के पेड़ से क्या होता है, इस तरीके से एक रेजिन फॉर्म होता है, है ना, ड्रॉप लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म होता है जो कि हार्ड हो जाता है हवा के कांटेक्ट में आने पर। तो जब ये चीड़ के पौधे पर कुछ इंसेक्ट ऐसे बैठे होंगे तो वहां पर चोट वोट लगने से या उससे ये रेजिन निकला और ये उसके अंदर प्रिजर्व हो गए, ठीक है। तो ऐसे Fossils जो हमें हूबहू वैसे ही मिले, आज से करोड़ों साल पहले ये बने होंगे लेकिन आज भी हमको वैसे ही ये प्राप्त हो, तो ऐसे Fossils को हम क्या बोलते हैं, अनअल्टर्ड Fossils. क्या बोलते हैं बेटा, अनअल्टर्ड Fossils. अब हम दूसरे पार्ट की बात करें तो उसको हम लोग बोलते हैं पेट्रिफिकेशन। क्या बोलते हैं बच्चों, petrification. What is the meaning of petrification? तो देखिए लिखा हुआ है, इस प्रक्रिया में पौधे या जानवर के पूरे शरीर में चारों तरफ के वातावरण के, समझने का प्रयास करें, पेट्रिफिकेशन में क्या होता है कि इस पूरी प्रक्रिया में कोई अगर मान लो पौधा है या कोई जानवर है तो उसके पूरे शरीर के चारों तरफ, उसके पूरे शरीर के चारों तरफ वातावरण के खनिज पदार्थ इस प्रकार से प्रवेश कर जाते हैं, ठीक है, खनिज पदार्थ इस प्रकार से प्रवेश कर जाते हैं कि इसका पूरा शरीर पत्थर बन जाता है। अब किसी का पूरा शरीर पत्थर बन जाएगा तो जाहिर सी बात है क्या बेटा, वो सड़ेगा गलेगा नहीं। और बाहरी रूप से रंग, बाहरी रूप, रंग, आकार के साथ साथ पूरी आंतरिक संरचना में बिल्कुल वैसा ही बना रहता है, तब ऐसे Fossils को पेट्रीफाइंग Fossils कहते हैं। ठीक है, इस प्रक्रिया में सिलिका, कैल्शियम कार्बोनेट और आयरन का पेट्रिफिकेशन हो जाता है। तो यहां पर याद रखिएगा, तो याद क्या रखना कि पेट्रिफिकेशन प्रोसेस में जो महत्वपूर्ण मिनरल्स हैं या महत्वपूर्ण जो सब्सटेंस हैं जो पेट्रीफाई, पेट्रीफाइंग Fossils को बनाने का काम करते हैं वो कौन कौन से हैं? तो आप कहेंगे सर सिलिका हो सकता है, कैल्शियम कार्बोनेट हो सकता है और इसके साथ साथ आयरन भी हो सकता है। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, पेट्रीफाइंग Fossils को बनाने का काम करते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखें एक बहुत अच्छा आपको इंसेक्ट दिखाई पड़ रहा होगा ये, है ना, ये क्या है, बटरफ्लाई है। इसके Fossils हमको कुछ इस तरीके से देखने को मिले और ये बटरफ्लाई बहुत पुरानी है, है ना, बटरफ्लाई बहुत पुरानी। इसके देखिए ये विंग्स हैं, ये इसका क्या है बेटा, धड़ है, है ना, ये धड़ है और ये इसका क्या है बेटा, हेड है, हेड रीजन। इस तरीके से पूरा देखो ये बना हुआ है, है ना। और ये हमें प्राप्त हुआ कहां पर, किसी एक सब्सटेंस पर, है ना, किसी एक पदार्थ पर या किसी एक रीजन पर जहां पर इसका पेट्रिफिकेशन हो रखा है। और ये हूबहू वैसा का वैसा ही आज भी बना हुआ है जैसा ये बना था, है ना, ये जैसा फॉर्म हुआ होगा। इसी तरीके से यहाँ पर आप देखें कोई एक ऐसा स्नेक है, है ना, या स्नेक जैसा कोई ऑर्गेनिज्म है जो यहाँ पर आपको Fossils के या पेट्रिफिकेशन के रूप में देखने को मिल रहा है। कैल्शियम कार्बोनेट से क्या हुआ, चारों तरफ से बेटा घिर गया है और ये बिना सड़े गले इसी तरीके से फॉर्म हो गया है, है ना, बिल्कुल उसी तरीके से फॉर्म हो गया। आगे बढ़ते हैं बच्चों, हम बात करते हैं थर्ड पोर्शन जिसका नाम है मोल्ड्स। अब मोल्ड्स और कास्ट क्या होते हैं, देखिए लिखा हुआ है इस प्रकार के Fossils एनिमल में सामान्य रूप से पाए जाते हैं। इस प्रकार के जो Fossils होंगे वो मुख्य रूप से कहाँ मिलेंगे बेटा, एनिमल्स, जंतुओं में। यानी कि आप अगर मोल्ड्स की बात करें तो मोल्ड्स लाइक जो Fossils बनते हैं वो केवल और केवल एनिमल्स में आपको देखने को मिलेंगे ज्यादातर। इसमें एनिमल की डेड बॉडी विभिन्न प्रकार के मटेरियल द्वारा कवर्ड हो जाती है। तो एनिमल की जो डेड बॉडी होती बेटा वो डिफरेंट टाइप के क्या होता है, पदार्थों के द्वारा कवर्ड हो जाती है तथा एक खोल के रूप में यह मटेरियल हार्ड हो जाने पर बाहर रूप से डेड एनिमल के समान दिखाई देता है। मान लो कोई एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, मान लो हम हैं और हमारे चारों तरफ क्या हो, कोई एक ऐसी कवरिंग बन जाए, एक ऐसा मटेरियल, हार्ड मटेरियल जो है ना ऐड हो जाए जिससे हम तो अंदर पूरा सड़ जाएंगे। मतलब अगर मान लो हम कभी मर गए या हमारा कभी Fossils अगर मिलता आप लोगों को, फिलहाल तो नहीं मिलेगा क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं आपको तो कैसे मिलेगा। मान लो कोई और है, हम अपनी बात नहीं कर रहे, चलो हमें भी अच्छा नहीं लग रहा, अपनी बात कर रहे हैं। कोई एक ऑर्गेनिज्म है, उस ऑर्गेनिज्म के चारों तरफ से क्या हुआ, कोई एक सब्सटेंस, किसी भी प्रकार के सब्सटेंस से ये घिर गया, है ना। जब वो डेड हो गया तो चारों तरफ से किसी सब्सटेंस ने इसको घेर लिया। जब सब्सटेंस घेरेगा तो सब्सटेंस का जो लेयर है वो पूरे बॉडी के शेप के आधार पर ही तो आएगा, बॉडी के शेप के आधार पर ही पूरा क्या होगा। मान लो कोई भी ऑर्गेनिज्म उसके बॉडी के शेप के आकार, मान लो कोई एक ऑर्गेनिज्म है, इसके बॉडी के शेप के आकार का इस तरीके से क्या हुआ, सब्सटेंस कवर हुआ, जिससे क्या होगा, ये जो सब्सटेंस इसके बॉडी के शेप के आकार का जब होगा, तो अब मान लो कोई ऑर्गेनिज्म सर्कुलर है तो इसका शेप कैसा दिखाई पड़ेगा, सर्कुलर, बाहर रूप से बिल्कुल हूबहू वैसा ही दिखाई पड़ता है। ठीक, वही बात यहाँ पर बताई गई कि इस प्रकार के जो Fossils होते हैं वो एनिमल्स में सामान्य रूप से पाए जाते हैं। इनमें एनिमल्स की डेड बॉडी के विभिन्न प्रकार के मटेरियल्स, ठीक है, डेड बॉडी, इनमें एनिमल्स की डेड बॉडी विभिन्न प्रकार के मटेरियल्स द्वारा कवर्ड हो जाती है तथा एक खोल के रूप में मटेरियल हार्ड हो जाता है, ठीक है, तथा एक खोल के रूप में ये मटेरियल क्या होता है बेटा, हार्ड हो जाता है, और हार्ड हो जाने के कारण ये बाहर रूप से डेड एनिमल के समान ही दिखाई देता है। ठीक, आगे देखिए लिखा हुआ, इस प्रकार के खोल के भीतर डेड एनिमल्स पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। अब खोल के भीतर जो एनिमल है वो क्या हो जाएगा बेटा, नष्ट हो जाएगा पूरी तरह से, है ना, जिससे अंदर एक खोखली गुहा विभिन्न प्रकार के मटेरियल द्वारा घिरी रहती है। इसके अंदर एक जो खोखली गुहा होगी वो डिफरेंट टाइप के मटेरियल के द्वारा घिर जाएगी, है ना। और इस प्रकार के Fossils किसी ऑर्गेनिज्म के केवल एक्सटर्नल फीचर्स को ही एक्सप्रेस करते हैं, और जो यहाँ पर मोल्ड्स लाइक जो Fossils बनते हैं ये ऑर्गेनिज्म के बाहरी संरचना को ही क्या करते हैं बेटा, प्रमोट करते हैं, बाहरी संरचना को ही शो करते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ, कुछ प्लेसेस पर, कुछ स्थानों पर वॉल्केनो से निकलने वाला, वॉल्केनो मतलब समझते हो, ज्वालामुखी से निकलने वाला वॉल्केनिक लावा डेड ऑर्गेनिज्म के बॉडी के चारों ओर एक हार्ड कवरिंग को निर्मित कर देता है या कर लेता है, जो कई वर्षों के बाद मोल्ड Fossils में चेंज हो जाता है। ठीक है, आगे देखिए लिखा हुआ है, मोल्ड Fossils के रूप में जेलीफिशेस, सॉफ्ट एनिमल्स, इंसेक्ट के विंग्स को प्राप्त किया गया है। तो यहाँ पर किसको प्राप्त किया गया है, जेलीफिशेस को, सॉफ्ट एनिमल्स के, सॉफ्ट एनिमल्स को और, अ, इंसेक्ट के विंग्स को प्राप्त किया गया। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए ये मोल्ड है, ये क्या है बेटा, मोल्ड है, ये पूरा का पूरा मोल्ड है, और ये क्या है बेटा, कास्ट है। इसके अंदर आप देखेंगे तो इस तरीके से कास्ट बन जाती है। मोल्ड मतलब ऊपर से आपको देखिए कैसा दिखाई पड़ रहा है, है ना, और जब इसको आप तोड़ेंगे तो बिल्कुल अंदर से आपको भी बिल्कुल वैसा ही दिखाई पड़ेगा। तो देखो इसका, अब जब इसको थोड़ा सा इसको सही किया गया तो एक कास्ट यहाँ पर देखने को मिलेगी, हाँ भाई कोई ऑर्गेनिज्म कुछ इस तरीके से दिखाई देता होगा। या यहाँ पर आप देखिए ये पत्थर में इस तरीके से दबा हुआ था, इसको तोड़ा गया तो इसमें आप देखिए क्या है, इस तरीके के चैम्बर्स लाइक, इस तरीके के इंप्रेशंस दिखाई पड़ रहे हैं। ये इंप्रेशन शो करता है कि कुछ इस प्रकार का एनिमल्स इस पृथ्वी पर रहा होगा, जो आज की डेट में भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं बेटा इंप्रेशन की। अब इंप्रेशन कहने का मतलब क्या होता है, मतलब ये अपनी छाप छोड़ते हैं, ऐसे फॉसिल जो सिर्फ छाप छोड़ते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो लीफ है, ये लीफ किसी पत्थर के ऊपर अपनी छाप को छोड़े हुए, लेकिन यहाँ पर लीफ नहीं है, है ना, पूरे का पूरा इंप्रेशन बना हुआ देखो कितना है, यहाँ पर पूरी की पूरी लीफ आपको देखने को मिल रही है इस तरीके से। तीन इसमें क्या है, पिन्ना है इस तरीके से, और ये मिड रिब पाई जा रही है, ठीक इस तरीके से देख रहे हो। यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर भी देखो इस तरीके से पूरी लीफ पाई जा रही है। यहाँ पर भी लीफ का टाइप देखो इस तरीके से।
पाया जा रहा है। ये इंप्रेशन को शो कर रहा है, है ना। ये क्या है बेटा, लीफ के इंप्रेशन को शो कर रहा है। अगर आप आर्कियोप्टेरिक्स की बात करें तो उसकी स्किन आप देखें, उसकी स्किन को देख करके हमने क्या किया था, उसकी स्किन को देख करके हमने अनुमान लगाया था भाई कि आर्कियोप्टेरिक्स का कुछ स्ट्रक्चर इस तरीके से रहा होगा, और आर्कियोप्टेरिक्स का पूरा का पूरा डायग्राम आज हमारे सामने, थ्री डी डायग्राम आज हमारे सामने बना हुआ है ना, बना दिया साइंटिस्टों ने। तो देखिए लिखा हुआ है, प्राणियों के चलते समय बने पैरों के निशान से, ठीक है, बने पैरों के निशान से बने हुए Fossils को, ठीक है, प्राणियों के चलते समय बने पैरों के निशान से बने हुए Fossils को इंप्रेशन कहते हैं। ठीक, जैसे किसी वॉर्म या स्नेल के चलने से, जेलीफिश के टेंटिकल्स के रगड़ खाने से, ठीक है, या मछलियों के फिन से, या क्रस्टेशियन और आर्काइंस के मूवमेंट की मार्किंग से, या बर्ड्स के पंख से, डायनासोर्स की त्वचा से, पौधों की पत्तियों आदि से इंप्रेशन के रूप में Fossils प्राप्त हुए हैं। ये देखो हमें प्राप्त हुए हैं, और भी प्राप्त हुए, इनको दिखाने की जरूरत नहीं थी, ये मॉडर्न है तो इनको दिखा दिया। आगे देखिए लिखा हुआ है, ये Fossils मुख्यतः जियोलॉजिकल टाइम स्केल्स के किसी खास समय में रहने वाले प्राणियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान करते हैं। तो ये जो Fossils आपको देखने को मिल रहे हैं, ये Fossils जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल्स हमारा है, है ना, जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है जिसमें बताया जाता है कौन कौन सा पीरियड रहा होगा, जुरासिक पीरियड कौन सा है, पर्मियन पीरियड कौन सा है, बहुत सारे पीरियड ऐसे हैं। तो ऐसे पीरियड्स को यहाँ पर आ, मतलब ये ये सिद्ध करते हैं, ये फॉसिल सिद्ध करते हैं कि ये फॉसिल या ये ऑर्गेनिज्म इस आ, काल में या इस कल्प में या इस महाकल्प में जीवित रहा होगा और आज की डेट में नहीं। आगे हम बात करते हैं कॉप्रोलाइट्स की। अब कॉप्रोलाइट क्या होता है बेटा, तो देखिए लिखा हुआ है, ये जीवाश्म कई प्रागैतिहासिक काल, जिसको हम लोग प्री हिस्ट्री पीरियड की बात करते हैं, प्रागैतिहासिक काल के प्राणियों, विशेषकर सरीसृप या मछलियों के मल पदार्थ या आंत में पाए जाने वाले अवयवों के फॉसिलाइजेशन से बने होते हैं। ठीक है, तब उस Fossils को हम लोग कॉप्रोलाइट कहते हैं। कॉप्रोलाइट कहने का मतलब भी क्या हो गया कि वेस्ट मटेरियल किसी ऑर्गेनिज्म ने अपना एक्सक्रीट किया या उस ऑर्गेनिज्म के अंदर ही रह गया, आंत के अंदर ही रह गया, है ना, और वो डेड कर गया, तो उसका जो स्टूल पार्ट है या उसका जो वेस्ट पार्ट है वो आज हमें किस रूप में देखने को मिल रहा है, Fossils के रूप में। मतलब हार्ड हो जाता है बाहर से, चारों तरफ से क्या होगा, इसके चारों तरफ पेट्रिफिकेशन हो जाएगा ये, या क्या हो जाएगा, हार्ड कवरिंग बन जाएगी, जिसके कारण ये कॉप्रोलाइट Fossils के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं तो हम बात करते हैं ट्रैक्स Fossils. अब ट्रैक्स Fossils कहने का मतलब क्या होता है, है ना। तो देखिए लिखा हुआ है, जब किसी एनिमल के पैरों के चिन्ह या पथ, है ना, पथ सॉफ्ट या मॉइस्ट मड में प्रिंट के रूप में प्रिजर्व हो जाते हैं और यह रॉक द्वारा कठोर हो जाते हैं, तब उन्हें ट्रैक Fossils कहते हैं। तब इन्हें क्या कहा जाता है बेटा? ट्रैक Fossils कहते हैं। जैसे 1948 में एम्फीबियंस के ट्रैक्स की खोज जर्मनी के पास, है ना, जर्मनी के पास, जर्मनी के पास पीटरबर्ग में की गई थी, है ना, पीटर्सबर्ग में की गई थी। तो ये देखिए, ये कुछ एम्फीबियंस माना जाता है कि इस जगह से एम्फीबियंस गुजरा होगा। तो ये एम्फीबियन का क्या है बेटा? पाद है, या एम्फीबियंस का ये हाथ या पैर हो सकता है। इस तरीके से देखो एम्फीबियंस का ऐसा ही होता ना, तो ऐसा माना जाता है कोई एम्फीबियंस यहाँ से गुजरा हो, जो हाथ के रूप में एकदम देखने को मिल रहा था, देखो 1 2 3 4 5, है ना, इस तरीके से कोई एम्फीबियंस यहाँ से, कोई एम्फीबियन यहाँ से गुजरा, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो गया बेटा, वो चिन्ह बन गए और वो चिन्ह क्या हो गए, कठोर होकर के इंप्रेशन के रूप में हमको दिखाई पड़ रहा है। तो ये क्या कहलाएगा बेटा? ट्रैक फॉसिल कहलाएगा। और आखिरी अगर हम बात करें Fossils की, तो वो कौन है बेटा? ममीज। आपने देखा होगा बहुत सारी मूवीज भी बनी है ममी के ऊपर। इस प्रकार के Fossils सैंड या स्नो में निर्मित होते हैं। मतलब या तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, ये मुख्य रूप से आपको सैंड में, जहां पर रेत पाई जा रही है वहां पर आपको देखने को मिलेगा, दबा हुआ डिहाइड्रेशन बॉडी हो जाएगी, जिसके कारण ये सड़ने गड़ने का कोई मतलब ही नहीं बनता। या मेरे साथियों कहाँ पर होगा बच्चों, ये बर्फीली जगहों पर, ठंडी जगहों पर होगा, है ना। तभी लिखा गया है कि इस प्रकार के जो Fossils होते हैं वो सैंड या स्नो में निर्मित होते हैं, पहली बात। और इस प्रकार के Fossils में किसी ऑर्गेनिज्म की पूरी बॉडी डेड फॉर्म में कंप्लीटली प्रिजर्व रहती है, पूरी की पूरी बॉडी कंप्लीट फॉर्म में वैसे ही प्रिजर्व रहेगी जैसा वो मरा था, है ना। या डेड बॉडी डिहाइड्रेट के बाद में सैंड या स्नो के भीतर पूरी तरह से कंजर्व रहती है, है ना। ह्यूमन व अन्य एनिमल्स की बहुत सारी ममीज को कंप्लीटली कंजर्व कंडीशन में स्नो व अन्य प्लेसेस से प्राप्त किया गया है, है ना। स्नो व अन्य प्लेसेस से प्राप्त किया गया है। इनमें टिश्यूज व अन्य भाग अपनी नेचुरल स्टेट में ही प्रिजर्व रहते हैं। तो टिश्यूज या बॉडी के अन्य ऑर्गन है या जो पार्ट है वो अपनी नेचुरल स्टेट में ही पाए जाते हैं। इस तरीके की ममीज आप देखे होंगे, ये ह्यूमन की एक ममी है, कोई एक ऐसा ह्यूमन रहा होगा जो ठंडीली, ठंडी इलाके में इस तरीके से बेचारा मर के पड़ गया, उसको दफनाने वाला कोई नहीं होगा, है ना। तो पहले तो भाई नेचुरल ऐसे होता था, कपड़े के साथ में देख रहे हो यहाँ पर कपड़े के साथ में ये मिला है पूरा का पूरा, वैसे ही का वैसा ही है, नेचुरली एकदम एकदम हड्डियां भी नहीं गली, स्किन ऊपर से एकदम चिपकी हुई है। जो मांस था, मांस का लोथड़ा था, वो तो सब बेकार हो गया, डिहाइड्रेट हो गया। अब जाहिर सी बात है।
हमारा बॉडी का जो अधिक से अधिक भाग है वो वाटर से मिलकर के बना होता है, तो वाटर डिहाइड्रेट हो जाएगा तो जो बॉडी बॉडी का पोर्शन बचा हुआ है वो सिकुड़ जाएगा, और सिकुड़ने के बाद में ऐसा दिखाई पड़ता है। अगर मान लो हड्डियां ना होती तो कुछ ना मिलता, सिर्फ इतनी कोई चीज मिलती है ना, स्किन का ही कोई एक लोथड़ा मिलता छोटा सा, है ना। लेकिन यहाँ पर हड्डियों की वजह से एक शेप आपको नजर आ रहा है, देखो हेड अलग से दिखाई पड़ रहा है लेकिन स्किन चढ़ी हुई है, और बॉडी के अगर इसको काट के देखा जाए तो बॉडी के अंदर सारे ऑर्गन हूबहू वैसे मिलेंगे जैसे हमारे अंदर है, है ना। तो ये सिद्ध करता है कि जो बहुत पुराने ह्यूमंस, हम लोगों के भी पूर्वज इस तरीके के रहे होंगे, है ना, जो आज की डेट में Fossils के रूप में हमें प्राप्त। ठीक बच्चों, तो इस तरीके से ये हमारा कंप्लीट होता है Fossils का पहला पोर्शन। और पहले पोर्शन में हम लोगों ने बच्चों यहाँ पर Fossils और इसके टाइप के बारे में बात की है। ठीक, I hope यहाँ से जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप लोगों को मिल जाएंगे। अब सेकेंड लेक्चर में हम बात करेंगे डेटिंग ऑफ Fossils, यानी कि Fossils को किस तरीके से आप पहचानेंगे कि कितना पुराना है, है ना, और सिग्निफिकेंस ऑफ Fossils, ये हम बात कर लेंगे। तो दो टॉपिक हैं या दो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि Fossils के सिग्निफिकेशन के बारे में बताइए, महत्वपूर्ण या महत्वता क्या है Fossils की उसके बारे में बताइए, या क्वेश्चन आ सकता है कि डेटिंग ऑफ Fossils कैसे करेंगे, है ना, Fossils का डेटिंग कैसे किया जाता है, मतलब समय काल कैसे पता किया जाएगा कि कोई ऑर्गेनिज्म हमको एक Fossils के रूप में मिला ये कितना पुराना है। ठीक, तो उस पर बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और जल्द से जल्द मैं सारे लेक्चर कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगा जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है उनकी। और इसके बाद में नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा वो हम गैमेटोजेनेसिस के ऊपर शुरू करेंगे, ठीक है, क्योंकि वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो मैं उसको स्टार्ट करूंगा। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैंने एक डाटा देखा है, उस डाटा में बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और बहुत कम साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब किया। परसेंटेज आ जाता है, इतने साथियों ने सब्सक्राइब किया, इतने लोगों ने नहीं किया। तो जिन लोगों ने नहीं किया है उन सभी से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, क्योंकि यहाँ पर इससे रिलेटेड और भी बहुत सारी CLASSES से रिलेटेड आपको वीडियो लेक्चर मिलते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।